2024 में इंश्योरेंस के दायरे में अधिक लोग, अभी 13 प्रतिशत के पास ही प्याद बीमा कवरमुंबई 2023 में इंश्योरेंस इंडस्ट्री कई बड़े सुधार हुए हैं। इससे आम आदमी की न सिर्फ इंश्योरेंस तक पहुंच आसान हुई, बल्कि कमीशन के चंगुल से निकलकर वाजिब प्रीमियम पर पॉलिसी खरीदने और क्लेम पाने की प्रक्रिया भी बेहतर हुई। सबसे अहम रहा लाइफ, हेल्थ और जनरल इंश्योरेंस को एक ही छतरी के नीचे लाना, जिससे लोगों को बिना किसी आशंका या भ्रम के बीमा खरीदने में मदद मिल सके। इंश्योरेंस रेगुलेटर IRDAI ने एक्सपेंस ऑफ मैनेजमेंट और पेमेंट ऑफ कमीशन रूल जैसे सुधारों की घोषणा की। इंश्योरेंस सेक्टर के लिए ओपी जैसे गेमचेंजर बीमा सुगम को भी मंजूरी मिली। इसका मुख्य उद्देश्य देश के सभी नागरिकों को पॉलिसी खरीदने से लेकर क्लेम सेटलमेंट तक की सुविधा प्रदान करना और विभिन्न सुविधाओं का लाभ देना है। बीमा सुगम एक ऑनलाइन पोर्टल जहां सभी जीवन और सामान्य बीमा इंश्योरेंस भी सस्ते प्रॉडक्ट लाने होंगे। अभी देश में लाइफ इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स की पहुंच आबादी के बड़े हिस्से तक नहीं है। जिन लोगों ने पॉलिसी खरीदी है, उनका इंश्योरेंस कवर पर्याप्त नहीं है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इंश्योरेंस निया के हाल के एक सर्वे के नतीजे बताते हैं कि सिर्फ तेरह प्रतिशत लोगों के पास पर्याप्त इंश्योरेंस का है। एक्सपर्ट्स को उम्मीद है कि 2024 में कुछ और नए सुधार होंगे, जो 2023 के क्रांतिकारी काउंटडाउन 2024 पॉलिसियों को लिस्ट किया जाएगा। इन सुधारों की बदौलत 2024 में अधिक लोगों के इंश्योरेंस के दायरे में आने की उम्मीद है। रिलायंस जनरल इंश्योरेंस के सीईओ राकेश जैन कहते हैं 2023 में जितने भी सुधार हुए, उनसे इंडस्ट्री को आगे बढ़ाने में मदद मिली। बीमा सुगम से ग्राहक को अपनी पसंद और जरूरत का बीमा खरीदने के लिए कई जगहों पर जाने की जरूरत नहीं होगी। वहीं इंश्योरेंस कंपनियों को फायदा होगा कि प्रोडक्ट डिस्ट्रीब्यूशन पर उनका खर्च कम होगा। श्रीराम लाइफ इंश्योरेंस के एमडी और सीबीओ कैस्परस क्रॉमहेट कहते हैं 2023 में रेगुलेटर्स द्वारा निर्धारित सभी आदेश ऐसे थे, जिनका उद्देश्य इंश्योरेंस को सभी स्टेक होल्डर्स के लिए प्राथमिकता बनाना रहा। चाहे इंश्योरेंस बिजनेस के लिए मानदंडों में ढील देने की बात हो या इंश्योरेंस टेक को बढ़ावा देने की, ये सभी सुधार 2024 में इंश्योरेंस सेक्टर को बढ़ाने में मददगार होंगे, बदलावों को आगे बढ़ाने में मदद करेंगे। अभी जैसा काम हो रहा है, उसे देखते हुए 2024 में आबादी के बड़े हिस्से को इंश्योरेंस के दायरे में लाना मुमकिन होगा। आनंद राठी इंश्योरेंस के डिप्टी सीई शून्य अमजद खान कहते हैं, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए सस्ते इंश्योरेंस प्रोडक्ट लाने होंगे ताकि ज्यादा लोगों तक पहुंच हो सके। 2024 में कम प्रीमियम वाले प्रोडक्ट्स की तरफ भी इंडस्ट्री बढ़ सकती है। वहीं एजीएस फेडरल लाइफ इंश्योरेंस के सीईओ विघ्नेश शाह ने कहते हैं 2024 में उम्मीद है कि सरकार लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी के लिए अलग से डिडक्शन का ऐलान करे। अस्सी सी में एक दर्जन से ज्यादा निवेश विकल्प है जिन पर छूट मिलती है। एन्युटी इनकम को भी टैक्स।